अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आप कभी मूली का Paratha फूलता नहीं है, स्टफिंग निकल जाता है, फट जाता है Paratha बेलने में, तो इस वीडियो को एंड तक देखिए, आपका भी Paratha एकदम फूला फूला बनेगा, सॉफ्ट बनेगा, स्टफिंग भी नहीं निकलेगा। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए हमने हाफ़ के जी मूली लिया है। मूली को छील लेंगे, धो लेंगे और उसे छोटे छोटे पीस में कट कर लेंगे। आप चाहे तो गोल गोल भी कट कर सकते हैं। मैं यहाँ इस तरीके से पतला पतला लंबा लंबा कट कर ले रही हूँ। तो सारे मूली को हमें कट कर लेना है। काटने के बाद इसे हमें प्रेशर कुकर में डालना है बॉईल करने के लिए। तो सारे मूली के पीस को प्रेशर कुकर में डाल के प्रेशर कुकर का लीड लगा देना है। तो लीड लगाने से पहले हमें इसमें आधा कप, ज़्यादा पानी नहीं डालना, आधा कप पानी डालेंगे और एक प्रेशर आने देंगे। एक प्रेशर में ही मूली अच्छे से गल जाएगा। चेक करवाती हूँ, देखिए मूली गल गया है। तो प्रेशर कुकर से हमें मूली, बॉयल मूली निकाल लेना है और एक बर्तन में ले लेना है जिसमें हमें आटा गूंदना है, उसी में ले लेंगे। देखिए अब मूली देखिए कितना अच्छा से गल गया है ना, ये हाथ से भी टूट रहा है तब, लेकिन मूली गरम गरम है तो मैं इसे पोटैटो मैशर से मैश कर रही हूँ। आप चाहे, अगर आपके पास पोटैटो मैशर नहीं है तो ग्लास के निचले पार्ट से आप कर सकते हैं या कोई कटोरी के। देखिए इस तरीके से अच्छे से इसे मैश करना है, मिक्सी ग्राइंडर में पीसना नहीं है। अब इसमें एक चम्मच ज़ीरा पाउडर, भुना हुआ ज़ीरा पाउडर डाल देंगे और अजवाइन पाउडर डाल देंगे। कसूरी मेथी, रोस्टेड कसूरी मेथी को हाथ से इस तरीके से रब करके डाल देंगे। हरा धनिया डाल देंगे। देखिए अब इसमें हमें डालना है चिली फ्लेक्स। चिली फ्लेक्स नहीं है तो थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर डाल दीजिए, नमक डाल दीजिए और आटा। मैंने यहाँ दो कटोरी आटा लिया है और एक चम्मच तेल डाल देंगे। इन सबको अच्छे से मिक्स करना है। अब इसे गूंदना है, इसमें पानी नहीं डालना है, ये गूंदना। अगर आपको आटा का रिक्वायरमेंट लगे तो बीच में फिर से आटा थोड़ा ऐड कर लेंगे। तो इसे अच्छे से गूंदना है, चपाती का डो जैसे लगाते हैं उस तरीके से लगाना है। तो आटा मेरा यहाँ पे थोड़ा गीला लग रहा था तो मैं थोड़ा सा और सूखा आटा डाल दी। अब मुझे चपाती की तरह डो लगा लेना है गूंद के। फ्रेंड्स ये बहुत ही tasty बनता है, बनाने में भी बहुत आसान है। तो फ्रेंड्स इस प्रोसेस से आप एक बार ज़रूर मूली का Paratha बनाइए और कमेंट करके बताइएगा क्या आपको ये recipe कैसा लगा। तो हमारा आटा गूंद गया है, चलिए अब इसे हम बेलते हैं। तो लोई हम बना लेते हैं। अगर आपको छोटा मूली का Paratha बनाता है तो बनाना है तो लोई छोटा कीजिए। तो जिस साइज़ का बनाना है उस टाइप से आप लोई बनाइए। मैं यहाँ मीडियम साइज़ का बना रही हूँ, तो इस तरीके का मीडियम लोई मैंने लिया है। अब मुझे Paratha बेल देना है। जैसे चपाती बेलते हैं सेम उसी तरीके से बेलना है। ये देखिए लोई बना के हमें चपाती की तरह Paratha बेल देना है। अब हम इसे सेक लेंगे तो तवा गरम कर लेंगे। तवा जब गरम हो जाएगा तो उसमें मुझे Paratha डाल देना है। थोड़ी देर कुछ सेकंड एक साइड सेकने देना है, फिर उसके बाद दूसरी साइड सिक जाएगा तो आप जिसमें भी ऑयल में, घी में, बटर में, जिसमें भी आप खाना पसंद करते हैं उसमें आप इसे सेक लीजिए। देखिए कितना फुला हुआ बन रहा है ना, बहुत ही मज़े का बनता है फ्रेंड्स। तो इस प्रोसेस से आप एक बार ज़रूर बनाइए और कमेंट करके बताइएगा। देखिए एकदम फूल किया है। इसी तरीके से सारे पराठे को हम बेल लेंगे और सेक लेंगे। देखिए तो इसी तरह से हम सारे पराठे को बेल के सेक लेंगे। बहुत ही इजी तरीका है और बहुत tasty बनता है। तो फ्रेंड्स आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अब चलिए हम मूली के पत्ते का चटनी बनाते हैं। तो मूली के पत्ते को इस तरीके से जो मोटा मोटा डंडल है उसे काट लेंगे। इसमें हम हरा धनिया भी डालेंगे। तो मूली के पत्ते का डंडल काट के हटा के छोटे छोटे पीस में मूली के पत्ता को कट कर लेंगे। एक पैन में थोड़ा सा सरसों तेल गरम करेंगे, उसमें ज़ीरा डाल देंगे, लहसुन डाल देंगे। तेल में थोड़ी देर लहसुन को भूनने देंगे। उसमें हम मूली का पत्ता डाल के तेल में भूनेंगे थोड़ी देर, सब सॉफ्ट हो जाएगा। फ्लेम मीडियम रखेंगे। देखिए इस तरीके से जब हो जाएगा तो फ्लेम ऑफ करके इसे हम निकाल लेंगे ग्राइंडिंग जार में डाल के। अब इसका हम चटनी पीसेंगे। तो मूली के पत्ते के साथ हमें डाल देना है हरा धनिया और इसमें डाल देंगे तीखा के लिए हरी मिर्च। मैंने यहाँ दो हरी मिर्च डाला है, अगर आपको ज़्यादा तीखा पसंद है तो ज़्यादा डालिए। और नमक डाल के इसे हमें पीस लेना है। देखिए इस तरीके से पीस लेंगे। अब एक बाउल में निकाल लेंगे, चटनी को निकाल लें। अब इसमें हमें डालना है सरसों तेल। तो कच्चा सरसों तेल डालें, इससे चटनी का फ्लेवर बहुत ही अच्छा होता है। तो आप ज़रूर सरसों तेल डालें, इसे अच्छे से मिक्स कर दें। हमारा चटनी बनके रेडी हो गया है। आप इसे पकौड़ा के साथ भी सर्व कर सकते हैं। हम यहाँ मूली के Paratha के साथ मूली का चटनी बनाए हैं, बहुत ही tasty लगता है। आप ज़रूर ट्राई कीजिए। देखिए मूली का Paratha कितना सॉफ्ट है, एकदम फूला हुआ बना है अब बहुत ही tasty बनता है फ्रेंड्स। अब कोई झंझट नहीं है कि स्टफिंग निकल जाएगा। तो आप इस प्रोसेस से एक बार ज़रूर बनाएं।